हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing really really well and I hope आप लोग इस टाइम पर फुल ऑफ एनर्जी हो गए, फुल ऑफ रिगर हो गए, फुल ऑफ पॉजिटिविटी हो गए, क्योंकि अब हमारे जो ca foundation के exams हैं वो शुरू होने जा रहे हैं और ये वो टाइम है जिसकी हमने इंतजार किया है लास्ट छह महीने से। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं सभी इंपॉर्टेंट टिप्स की जो आप लोगों को याद रखनी है, पूरा स्ट्रैटेजी प्लान जो एक दिन पहले एग्जाम से पहले हम लोगों को याद रखना है। प्लीज वीडियो को पूरा सुनना, इसको 1.5x पर शिफ्ट कर देना, वीडियो को शॉर्ट रखूंगा। सारी टिप्स आप लोगों के लिए एक प्रॉपर कंसाइज मैनर में, एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी के फॉर्म में लेकर आया हूं। प्लीज इनको एग्जाम से पहले जरूर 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 से सुन लेना। Let's get started. बेटा सारी की सारी टिप्स को मैंने ब्रॉडली दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। एक, that is one day before exam से पहले हमको किन चीजों का ध्यान रखना है, and on the day of exam हमको किन किन बातों का ध्यान रखना है, before exam, during exam and the after exam. सबसे पहले बात करते हैं बेटा वन डे बिफोर एग्जाम की। एक दिन पहले, यानी कि आपने हर एक दिन पहले की बात कर रहा हूं, सिर्फ अकाउंट्स के पेपर की बात नहीं कर रहा हूं, कुछ चीजों का ध्यान रखना है। You only have to revise top tip number one, the topics that you have done so far. कोई भी नया टॉपिक उठाकर खुद को परेशान करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, जो आता है केवल उसी उसी पर ध्यान दीजिए अपना। टिप नंबर टू, एक से दो क्वेश्चन से ज्यादा आपको प्रैक्टिस नहीं करने हैं। एक दिन का समय होगा, बहुत लिमिटेड टाइम स्पैन होगा। एक से दो क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, कॉन्सेप्ट को रिवाइज करिए सिर्फ और सिर्फ, और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मेट्स को देखिए इस दिन पे। आपके पास इतना समय नहीं है कि आप हर एक चैप्टर में से पांच से दस क्वेश्चन करने लगेंगे, टाइम इतना नहीं बचेगा। Tip number three, take breaks and in those breaks take power naps. Power naps मतलब सर पंद्रह मिनट के लिए, दस मिनट के लिए एक अलार्म लगाया और सो गए। ये ना हो कि ब्रेक ले रहे हो तो उस ब्रेक के अंदर फोन, टीवी या फिर कोई और मूवी लगाकर बैठ गए। जी नहीं, इस टाइम पर हमने अपनी आंखों को, अपने दिमाग को बिल्कुल रेस्ट देना है और जितना ज्यादा हम रेस्ट देंगे उतना ही हम अपने एग्जाम में काम रहेंगे। तो जब आपकी पढ़ाई से ब्रेक मिले पंद्रह मिनट के लिए पावर नैप लीजिए, सो जाइए, आंखों को आराम मिलेगा और दिमाग को भी। Tip number four, focus on self revision. बेटा जी I understand there are multiple YouTube revision marathons that are going one day before exam, but मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी सेल्फ रिवीजन पर ज्यादा फोकस करिए। देखिए बेटा, जो टीचर आपको पढ़ा रहे हैं of course they are putting their 200% into that, लेकिन आपको रिवाइज करना है कि आपको कितना याद है। उन्होंने बोल दिया, आपको अभी लगा आपको याद हो गया, बट ऐसा नहीं है कि वो सारी रिमेम्बरेंस एग्जाम में जाके आ जाएगी। Try to do self revision at this point of time. Tip number five, prepare your plan for that one day. Sir एक दिन का समय है, बहुत कम टाइम होता है, अकाउंट्स का पेपर खत्म होता ही लॉ का पेपर है। एक दिन के टाइम में भैया क्या क्या करना है, एक टाइम बेस्ड प्लान होना चाहिए, कितने घंटे किस टॉपिक को देने हैं। मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर जब रिवीजन प्लान अकाउंट्स का दिया था, हर एक टॉपिक के लिए नंबर ऑफ आवर्स डिफाइन करे थे। दो घंटे में इसको खत्म करो, दो घंटे में इसको खत्म करो, उससे ज्यादा उसे नहीं देना है। ये ना हो सिंपल टॉपिक पे छह घंटे लगा दिए और जो डिफिकल्ट टॉपिक आ रहा है उस पर पांच से सात मिनट ही लगा पाए या दस पंद्रह मिनट लगा पाए, क्योंकि समय ही नहीं बचा सर एग्जाम से पहले हमारे पास। तो टाइम बेस्ड प्लान और रियलिस्टिक प्लान बनाने हैं। अगर मैं एक ऐसा प्लान बनाऊं, Let's revise complete accounts in one day in ten hours. बेटा ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपके पास जो आपका टाइम है, आपको पता है दस घंटे में दस चैप्टर नहीं कर पाओगे। पार्टनरशिप भी है, एनपीओ भी है, कंपनी भी है। तो जो प्लान बनाओ उसको रियलिस्टिक बनाओ। बड़े चैप्टर्स को ज्यादा समय, छोटे चैप्टर्स को कम से कम समय दीजिए रिवीजन करने के लिए। इस समय पर जंक फूड को अवॉइड करिए। बेटा बदलता मौसम है, कोई भी जंक फूड खा के ये ना हो कि सर पेट खराब हो गया, तबीयत खराब हो गई, बुखार हो गया। एग्जाम का टाइम है, परफॉर्मेंस का टाइम है, यहां पर अपनी परफॉर्मेंस को खराब नहीं करना है, अवॉइड करिए और घर का खाना खाइए इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ। Tip number seven, stay calm. बेटा इस टाइम पे पैनिक बहुत ज्यादा होगा, लोगों से बहुत सारी चीजें सुनने को मिलेंगी, अवॉइड करो यूट्यूब को, अवॉइड करो लोगों की बातों को, अवॉइड करो फोन को, ताकि पैनिक ना हो। थोड़ी एंजाइटी होना कॉमन बात है, हर सीए स्टूडेंट फेस करता है, लेकिन वो पहले एग्जाम के बाद वो भी खत्म हो जाती है। तो इस टाइम पर कोशिश करिए काम रहने की। अगर एंजाइटी हो, टेक डीप ब्रेथ्स और पानी पीजिए अपने पास, ज्यादा से ज्यादा वाटर कंज्यूम करिए, हाइड्रेटेड रहने की कोशिश करिए, प्रॉपर मील्स कंज्यूम करिए अपने पास और फोकस मैनर में काम करिए। आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। जिसने छह महीने से काम किया है, आखिरी दिन में तुम्हारी कोई किस्मत बदल नहीं जाएगी। अगर छह महीने काम किया है बढ़िया तरीके से तो बेटा एग्जाम भी बहुत बढ़िया जाएगा। और छह महीने अगर तुमने आराम से निकाले हैं कि भाई पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, तो बेटा फिर तो आज टेंशन लेकर क्या हो जाएगा, एग्जाम कौन सा चेंज हो जाएगा। तो let's be very practical on those terms also. अगर मेहनत करी है तो एग्जाम अच्छा ही जाएगा। अब बात करते हैं sir on the day of exam. अब जिस दिन हमारा एग्जाम आएगा, एक दिन की आपको दे दिया। अच्छा एक बात याद रखना, ये जो टिप्स हैं ये सभी एग्जाम्स के लिए कॉमन है, जो एक दिन पहले एग्जाम से होता है। और ये जो आगे वाली बातें करने जा रहा हूं, ये on the day of exam की बात करने जा रहा हूं, that is before the exam. सबसे पहली चीज, जब भी एग्जाम से पहले निकलने लगो, before leaving check your bag. आपके बैग में आपका एडमिट कार्ड है या नहीं है, आपके बैग में एक आईडी प्रूफ है या नहीं है, आपके पास तीन कैलकुलेटर है या नहीं है, पांच ब्लैक बॉल पेन है या नहीं है, दो पेंसिल्स हैं या नहीं है, और एक वाटर बॉटल है या नहीं है। ये सारी की सारी चीजें आपके बैग में होनी चाहिए। सर तीन कैलकुलेटर एग्जामिनर अलाउ करेगा क्या? बेटा अपने टेबल पे दो रखना, बैग के अंदर एक रख के बैग को क्लासरूम के बाहर रख देना, ये बात समझ लीजिए। और जितने पेन्स हैं वो आप अपने पास अपने टेबल पे रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कैलकुलेटर दो अपने पास रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बस साइंटिफिक कैलकुलेटर नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो पेंसिल्स आपको स्पेसिफाइड पेंसिल्स हैं आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स के लिए, वही वाली पेंसिल्स खरीद कर जाना जो आईसीएआई ने स्पेसिफाई कर रखा है। बात समझ में आ गया? उसी से ही अपने एग्जाम के अंदर अपने जो आपने टिक मार्क करके आने हैं, जो गोले भर के आने हैं, वो उसी पेंसिल से भर के आना। ये ना हो उसको पेन से भरा हो फिर आगे कह रहे हो सर अब तो हमसे ये हो गया, अब बताओ जी क्या करें। तो सर बाद में पछताने से अच्छा है आज ही हम प्लान कर कर चलें। दूसरी चीज, एक बात इंश्योर कर लेना कि जेब में या बैग में कोई स्मार्टफोन या कोई स्मार्ट वॉच ना हो। बेटा जी ये देखा गया है स्टूडेंट्स की जेब में से जब स्मार्टफोन निकल जाता है, आधा घंटा वहीं पे खराब हो जाता है एग्जामिनेशन हॉल में। एग्जामिनर पेपर ले लेगा और एक नई शीट पकड़ा देगा कि अब नई शीट पे करना शुरू करो। कोई स्मार्टफोन, स्मार्ट वॉच आपके पास नहीं होनी चाहिए। टाइमली मैनर में अपने घर से निकल जाना, मतलब एग्जामिनेशन अगर दो बजे से है तो ये नहीं है कि तुम डेढ़ बजे घर से निकल रहे हो, भैया बारह बजे घर से निकलो, ये प्रोविजन लेकर चलो। सर एग्जामिनेशन हॉल दस मिनट दूर है, भाई ये प्रोविजन लेके चलना, अगर इस दस मिनट के अंदर तुम्हारे को कोई ट्रैफिक जैम मिल गया, कोई और अगर कंटीजेंसी आ गई तो उसको भी कैसे डील करना है। Don't hush at last moment, अपने दिमाग को अपन ने काम रखना है। ये ना हो हम हश हश में भाग के जा रहे हैं और जो कॉन्सेप्ट पढ़े वो सब भूल गए दिमाग में, क्योंकि इतना हश क्रिएट हो गया एग्जामिनेशन में पहुंचने से पहले ही। तो टाइमली मैनर में निकलें। एग्जाम सेंटर से बाहर, टिप नंबर फोर, कोई डिस्कशन नहीं करेंगे आप किसी भी स्टूडेंट से, भाई तूने ये किया है, भाई तूने ये किया है, भाई कितने नंबर का करके आया है, भाई ये टॉपिक किया है। ये सारे काम आपने नहीं करने हैं एग्जामिनेशन हॉल के बाहर। ये सिर्फ और सिर्फ पैनिक क्रिएट करेंगे आप में, सिर्फ और सिर्फ डीमोटिवेशन लेकर आएंगे। जो तुम करके आए हो वो एग्जाम में लिखाओ। डिस्कशन करने से कुछ बदल नहीं जाएगा, डिस्कस करने से तुम्हारा ब्रेन जो है वो अंडर स्ट्रेस आ जाएगा और उससे परफॉर्मेंस पुअर ही होगी, इंप्रूव तो होने से रही। बात समझ में आ गई। Point number five, stay relaxed. Exam से पहले बहुत एंजाइटी क्रिएट होती है क्योंकि दूसरों से बातें करने लग जाते हैं। स्टे रिलैक्स्ड। जहां पर भी एग्जामिनेशन हॉल के भाई सेंटर पे जा रहे हो, देखो अगर बारिश हो तो प्रॉपर अपना छाता कैरी करना साथ में, और अगर धूप है मैं फिर भी कहूंगा अपने पास एक अम्ब्रेला कैरी करना, ताकि ये ना हो कि कोई लास्ट मोमेंट पे कोई हीट इंपैक्ट आए और आप लोगों को ऐसा लगने लगे कि एनर्जी ड्रेन हो रही है। अगर चाहिए तो अपनी जो वाटर बॉटल है उसमें पानी की बजाय कोई ग्लूकोन डी या नींबू पानी या जो भी कोई ऐसी चीज है, जो भी ऐसे कोई नेचुरल थिंग है, ये अपने पास कैरी कर लेना कि अगर तुमको लगता है कि ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो रहा है एग्जाम से पहले तो उसको कंज्यूम करके तुम अपने आप को वहां पर काम कर सको। पानी, ग्लूकोन डी, ग्लूकोज, जो भी तुमको चाहिए वो अपनी वाटर बॉटल में ले जाना अपने साथ, कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ गई। And last and the most important tip is take blessings from your parents and your elders. बेटा जी इनकी जो ब्लेसिंग्स हैं ये एग्जाम में सबसे ज्यादा आपके काम आने वाली है। मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपने मेहनत करी है, अपने माता पिता, अपने एल्डर्स, अपने बड़ों, अपने मेंटर्स की ब्लेसिंग्स लेकर जाइए। मेरी ब्लेसिंग्स आप लोगों के साथ हैं। You will do very very well, I know that. आपने मेहनत करी है तो आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाने वाला है। और अपने माता पिता के पैर छू कर जाइए, उनसे मिलकर जाइए और एक अच्छे माइंडसेट से जाइए। ये ना हो कि बेटा जी लड़कर जा रहे हो और फिर लड़कर गए हो झगड़ा करके और फिर एग्जाम में जाकर वही बातें सोचने को मिल रही हैं। ऐसा कोई काम नहीं करना। हंसते हंसते जाओ, हंसते हंसते वापस आना है। बात समझ में आ गई। अब ड्यूरिंग द एग्जाम के टिप्स की बात कर लेते हैं। बेटा जब एग्जाम चालू हो गया तो तब क्या करना है? बेटा रीडिंग टाइम मिलेगा पंद्रह मिनट का। इस रीडिंग टाइम को किस चीज के लिए यूटिलाइज करना होता है ध्यान से देख लो।
Identify the questions that you know best. Sir accounts के पेपर में जैसे छह क्वेश्चन आए हैं, मेरे को उसमें से पांच करने हैं, फर्स्ट तो कंपलसरी हो गया, बाकी टू टू सिक्स क्वेश्चन में से मेरे को अपने पास चार क्वेश्चन और आइडेंटिफाई करने हैं। भाई वो आइडेंटिफिकेशन कर लो उसी रीडिंग टाइम में, कौन सा क्वेश्चन तुमको बेस्ट आता है। वन तो करना ही करना है, तो उस पर क्यों टाइम खराब करते हो, बाकियों में से देख लो ना कौन सा क्वेश्चन तुमको नहीं आता है, उसको तो पहले ही दिमाग में लगा लो ये नहीं करना। जब ये आइडेंटिफाई हो गया कि question that you know best, फिर अपना ऑर्डर डिसाइड करो किस ऑर्डर में क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। सर आप कोई भी क्वेश्चन पहले कर सकते हैं, बस क्वेश्चन नंबर को क्लियरली स्टेट कर दीजिएगा। बात समझ में आ गई, आगे इसके बारे में बात करूंगा। आपको क्वेश्चन सिक्स सबसे पहले आता है। क्वेश्चन सिक्स कंपनी अकाउंट का होता है, जो तुमने पूरा ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ा है। अगर अकाउंट्स की बात करूं तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स वहीं से स्टार्ट करना पसंद करते हैं, वहां टाइम सेव होता है, रिलैक्सेशन मिलती है। इशू ऑफ शेयर्स और डिबेंचर्स का क्वेश्चन होता है, बहुत सिंपल सवाल होता है क्वेश्चन नंबर सिक्स। वहां से अगर आपको लगता है तो वहां से शुरू कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट वहां से शुरू कीजिएगा जो आपको बेस्ट आता है। ये ना हो पार्टनरशिप मुझे आता नहीं और मैंने पार्टनरशिप ही सबसे पहला क्वेश्चन उठा लिया, वो सबसे बड़ी स्टुपिडिटी होगी एग्जाम के अंदर। बात समझ में आ गई है। Do the question that you know best. सबसे अच्छा जो आता है, फिर उससे कम अच्छा आता है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, उससे कम। Question six, question four, question two, question one, ऐसे करके जो सबसे बेस्ट आते हैं पहले वो करते जाओ सारे के सारे। आगे बात करते हैं, क्वेश्चन पेपर के ऊपर कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है रीडिंग टाइम में। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, क्वेश्चन पेपर पे ही सॉल्व करना शुरू कर देते हैं अपने पेपर को। इससे एग्जामिनर आपका एग्जामिनेशन जो पेपर है वो ले सकता है आपसे, और रीडिंग टाइम पूरा बेकार हो जाएगा उस केस में। और जो भी अगर क्वेश्चन पेपर पे लेट सपोज कुछ गोला बनाना है, कुछ मार्किंग करनी है, वैसे तो स्ट्रिक्टली मना होता है, तो वो पेंसिल से करिए, पेन से मत करिए। पेंसिल अपने हाथ में रखिए जब आप क्वेश्चन पेपर को रीड कर रहे हैं, अगर आपको रीड करते हुए कुछ अगर आपको हाथ में पेंसिल वगैरह चाहिए रहती है तो। अब दूसरी बात, एग्जाम शीट के ऊपर don't write your name, your contact number, your smileys, any smiley that you make, कुछ भी ऐसा, कोई रिलीजियस साइन, ऐसी कोई चीजें अलाउड नहीं है एग्जामिनेशन पेपर के ऊपर लिखना, स्ट्रिक्टली डिस्करेज्ड है। अगर आपका नाम, आपका फोन नंबर, आपका कोई कमेंट एग्जामिनेशन शीट पे पाया जाता है, आपका रिजल्ट जो है वो विदहेल्ड हो जाता है। यानी कि जब बाकी बच्चों का रिजल्ट निकलेगा, आपके रिजल्ट में वहां लिखा होगा विदहेल्ड। जब आईसीएआई को कॉन्टैक्ट करोगे वो यही कहेंगे आपने अपनी शीट के ऊपर अपना नाम क्यों लिखा। ये एक्चुअल हो चुका है हमारे स्टूडेंट्स के साथ। और इसके अंदर प्रॉब्लम ये आती है, फिर वहां पर अपॉलोजी लेटर सबमिट करोगे, फिर बाकी स्टूडेंट्स आगे इंटर की प्रिपरेशन शुरू कर देंगे, तुम फाउंडेशन में ही अटके रहोगे ये सोच के कि मैं पास हुआ या फेल, फिर वो अपना टाइम लेंगे रिजल्ट देने में। तो ऐसा काम ना करें जिसके लिए बाद में पछतावा हो। एग्जामिनेशन शीट पे एक्सेप्ट फॉर रोल नंबर कुछ नहीं लिखना होता है। बात समझ में आ गई। First do the questions that you know best. इस बात, इस चीज को मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। Write the question number properly. Students, बहुत बार मैंने आपको ये चीज करते हुए अपनी टेस्ट सीरीज में भी देखा है, आप ऊपर लिख देते हैं क्वेश्चन नंबर टू, उसके बाद ए बी, आगे वाली शीटों पे सिर्फ ए बी लिखते रहते हो। अरे भाई ये क्या तरीका होता है? जब नेक्स्ट शीट पे तुम शिफ्ट कर रहे हो तो तुमको वहां प्रॉपरली लिखना है question number two part number A कर रहा हूं मैं, question number three part number B कर रहा हूं। ये बी से हम कैसे आइडेंटिफाई करें तुमने तीसरे का बी पार्ट किया है या पांचवें का बी पार्ट किया है?
तो कृपया करके क्वेश्चन नंबर को पूरा लिख कर आए। और मैं तो आपको ये बोलूंगा क्वेश्चन नंबर को मिडल ऑफ द पेज में लिख कर आए। अगर आपका ये एग्जामिनेशन का शीट है तो यहां पर इस बीच में लिखिए question number two part number A, सीधा सीधा आपको दिखता है वहां पर। जब एग्जामिनर के पास पहुंचेगा उसको सीधा सीधा दिखेगा आपने question number two part A किया है, on the top of the page यहां पर ये लिखिए। बात समझ में आ गई। और क्वेश्चन को चाहें तो आप वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली जैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। आपकी शीट वर्टिकल होगी, आप ऐसे बनाना चाहते हैं अकाउंट्स का फॉर्मेट, या आप उस शीट को ऐसे हॉरिजॉन्टल कर कर ऐसे बनाना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। लेकिन एक कॉमन एरर जो बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं वो ये है कि वो सॉल्व करते हैं दो पेजेस पर। मैंने यहाँ पर एक फॉर्मेट बना भी दिया है आप लोगों को दिखाने के लिए। ये आपकी एग्जामिनेशन शीट है, ये पेज वन है, ये पेज टू है। आप लोग क्या करते हैं, आपको एक अकाउंट करंट का क्वेश्चन बनाना है तो आप दो पेज ले लेंगे, यहां पर आएगा आपका डेबिट साइड, यहां पर आएगा क्रेडिट साइड। कृपया ऐसी चीजों को अवॉइड करें। आपको वर्टिकल सॉल्व करना अलाउड है, हॉरिजॉन्टल अलाउड है, बट ऐसे ना सॉल्व करें दो पेजेस के ऊपर। भैया शीट्स वर्टिकली स्कैन होकर जानी है एग्जामिनर के पास, उसके पास आपका ये फिजिकल पेपर नहीं पहुंचना है, तो कृपया करके ऐसी चीजों को बिल्कुल अवॉइड करें। वर्टिकल सॉल्व करें, नहीं तो हॉरिजॉन्टल कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है हमको। लेकिन जो करना है अपने पास, ऐसे मत करो कि आधा डेबिट साइड इधर आधा क्रेडिट साइड उधर। भाई हॉरिजॉन्टल पे भी अगर अगली शीट पे भी जाता है ना तो भी कोई तकलीफ नहीं होती, एक शीट के बाद दूसरी शीट पे जाएगा तो भी समझ में आता है कि आपने कैसे सॉल्व किया है। चलिए, और उसके बाद pointer number six, keep track of your time. यहां पर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है आपके ईगो की। ईगो कैसे आपको हिट करता है यहाँ पे? भाई कोई क्वेश्चन करने लगे, सर ने बोला है एक मार्क्स को डेढ़ मिनट से ज्यादा नहीं देना है, ये हमारा टाइम स्पैन हमेशा से हमने डिसाइड किया है। पांच मार्क्स के क्वेश्चन को आठ मिनट से ज्यादा नहीं देना, दस मार्क्स के क्वेश्चन को पंद्रह मिनट से ज्यादा नहीं देना, ये स्पीड मेंटेन करनी है। अब सर किसी फाइनल अकाउंट्स के क्वेश्चन में मैं अटक गया, मेरी बैलेंस शीट मैच नहीं हो रही, अब यहां आती है ईगो प्रॉब्लम। बच्चा क्या करता है, पूरा क्वेश्चन पेपर छोड़ के बस बैलेंस शीट मिलाने में लग गया। अरे भाई अगर तुमने बैलेंस शीट मिला भी ली, तुमको एक गलती पता भी लग गई, तो मैक्सिमम दो नंबर मिल जाएंगे तुमको एक्स्ट्रा, स्टेप मार्किंग के नंबर हैं। भाई उस बैलेंस शीट को मिलाने के चक्कर में जो तुमने आधा घंटा गवा दिया, उसमें सोचो कि तुमने बीस मार्क्स का पेपर और गवा दिया, तो दो मार्क्स चाहिए या बीस मार्क्स चाहिए? तो कहीं पर कोई क्वेश्चन अटक जाए कृपया करके उसको वहां छोड़ दीजिए, उसके लिए थोड़ी जगह छोड़ दीजिए, दो पन्ने, और उसको कहिएगा बाद में सोच लूंगा, अगले क्वेश्चन पर मूव करिए। Don't keep on lingering on that question only कि मैं इसको सॉल्व करके जाऊंगा। यहां ईगो प्रॉब्लम स्टूडेंट्स की बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। Avoid talking to other students in the examination hall. Sir exam का पेपर जब चल रहा है, इधर उधर के इशारे करना, इधर उधर देखना और स्टूडेंट्स को स्माइल पास करना, एक आपका ही टाइम वेस्ट करता है, आपको डिस्ट्रैक्ट करता है। और जो आप पूछते हो ना सर सिली मिस्टेक क्यों होती है, इन्हीं वजहों से होती है, आप दूसरे स्टूडेंट से कम्युनिकेट और एक्शंस में बातें कर रहे होते हैं, तो इसलिए अपने पेपर में गलती हो जाती है। जो नंबर सोचा होता है दिमाग से निकल जाता है। अकाउंट्स का क्वेश्चन तभी पूरा करेक्ट होता है जब पूरा फोकस आपका पेपर पर होगा।
एंश्योर दैट जितनी भी आपने एक्स्ट्रा शीट्स लिए हैं आप सबको अटैच करके आए। ये ना हो सर आपने टाई किया और एक शीट तो आपके टेबल के नीचे ही रह गई और बाद में भाग रहे हो एग्जामिनर के पीछे कि सर सर ये शीट तो रह ही गई। तो इंश्योर करिए अगर आपने चार शीट्स लिए हैं तो अपने पास प्रॉपरली टाइमली मैनर में उनको टाई कर लीजिए। अगर आप स्टेपलर लेके जाते हैं तो स्टेपल कर दीजिए उसको करेक्ट ऑर्डर में और अपनी पूरी शीट्स को सबमिट करिए। आ, ऐसा ना हो लास्ट में कोई शीट अपने पास रह जाए टेबल पे तो बहुत तकलीफ आ जाएगी बाद में। और लास्ट चीज, अपने एग्जाम में काम रहिए। आपको एक क्वेश्चन आता है, दो आता है, तीन आता है, चार आता है, पांच आता है, जितने आते हैं उतने क्वेश्चन आप कर दीजिए। जिस मैनर में आते हैं, जो बेस्ट पता है उनको आप कर दीजिए, but please stay calm. Panic करने से पसीने निकल रहे हैं, ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, चक्कर आ रहे हैं, इससे कुछ नहीं होगा। This is just an exam बेटा जी, प्लीज। ये लाइफ नहीं है कि एग्जामिनेशन हॉल में जाकर सर बच्चे फेंट हो रहे हैं वहां पे कि पता नहीं पेपर देख के क्या हो गया। This is just an exam, we need to understand that and we need to clear that phobia. बात समझ में आई? जिंदगी बहुत बड़ी है, तो प्लीज अपने पास अपना काम रहिए पेपर के अंदर, अपनी तबीयत को ठीक रखिए अपने पास सबसे पहले। और आफ्टर द एग्जाम लास्ट चीज, कुछ बातों का ध्यान रखिए आफ्टर एग्जाम। अपने एग्जाम पेपर को अपने बैग में डालिए, उस पर कोई डिस्कशन नहीं होगा। तुमने क्या किया है, आंसर क्या आया है, उसका आंसर क्या था, तुमने कितने का अटेम्प्ट किया है, नथिंग डूइंग। पीछे वाला स्टूडेंट पूछता है भाई पेपर कैसा हुआ, क्या मुझे नहीं पता, लास्ट पेपर के बाद बताऊंगा तेरे को अकाउंट्स का पेपर कैसा हुआ। बात समझ में आ गई? आज कोई डिस्कशन नहीं करूंगा। बैग में डाला चुपचाप, क्लास से बाहर जहां बैठे और अपने घर पहुंच गए फटाफट से। Come home as soon as possible. जितनी जल्दी घर वापस आओगे उतनी जल्दी अगले पेपर की तैयारी शुरू कर पाओगे। एक दिन की छुट्टी है सिर्फ बीच में। आइए घर, खाना खाइए अपने घर का और आधे घंटे के लिए सो जाइए। अपने दिमाग को जो तीन घंटे अभी दौड़ के आया ना दिमाग पेपर में, उसको आराम चाहिए थोड़ी देर का, उसको आराम दीजिए। बात समझ में आ गई? Stay relaxed during this time. सात बजे तक मैक्सिमम अपने पास, पांच बजे पेपर खत्म होगा, आधा घंटा घर आने में लगेगा, पंद्रह बीस मिनट में खाना खाओगे, आधा घंटा सोओगे, मैक्सिमम सात बजे तक अपनी पढ़ाई को शुरू कर दीजिए, दूसरे जो नेक्स्ट पेपर है उसकी तैयारी को। And please don't think about the past paper. ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है, पिछले पेपर की ही सोच में लगे रहते हैं, अरे अगला पेपर खराब हो जाएगा बेटे, पिछले पेपर तो गया, जो होना था वो हो गया, अगले पेपर पर ध्यान दो अपने, जो अगले एक दिन के बाद है जो पेपर, उस पर फोकस करना है इस टाइम पे हम लोगों ने। अपना पिछला पेपर जैसा भी गया, और याद रखना एक बात को, पेपर अच्छा जाए चाहे बुरा जाए, तुम सारे पेपर देने जाओगे। सर लॉ का पेपर तो बिल्कुल बेकार गया मेरा, मतलब मेरे को तो पक्का ही पता है मैं फेल हो जाऊंगा, तो अब मैथ्स और इको देके क्या फायदा? जी नहीं, आप पेपर अटेम्प्ट करने जाएंगे। बैटल से भागना नहीं है, ये बात मैंने आपको हमेशा सिखाई है, कभी डरना नहीं है। जैसा गया पेपर कोई बात नहीं, अगले पेपर में देने जाऊंगा। और एक बात को याद रखिएगा बेटा, इन सब में यही मेरी सारी स्ट्रेटेजीज थी, फटाफट से मैंने आपको क्लियर कर दी ये सारी बातें। इन सब में एक चीज कॉमन है, अपने आप को काम रखिए। पेपर से एक दिन पहले क्या करना है दोबारा से सुन लीजिए, जरूरत है। पेपर वाले दिन क्या करना है दोबारा से सुन लीजिए। I wish you all the very best, my blessings are with you डरना नहीं है, हम लोगों को सब कुछ आता है, हमने मेहनत करी है, अपने कॉन्सेप्ट्स पर फोकस करना है। God bless you all. Positivity रखो, मैं हूं आप लोगों के साथ, मेरी ब्लेसिंग्स है आप लोगों के साथ। पेपर बहुत अच्छा जाने वाला है और हम इंटर में जरूर मिलने वाले हैं। बात समझ में आ गई? पेपर का रिजल्ट आएगा, अपन इंटर में मिलेंगे उसके बाद। तो अपने को परेशान नहीं होना है कि सर अब क्या होगा फाउंडेशन के अंदर, अब फाउंडेशन देखना ही नहीं है, यही सोच के जाना है बस। हमने इंटर में जाके अब जब बस सर को फोन करना है कि सर बताओ अकाउंट्स का बैच कब शुरू हो रहा है। बात समझ में आ गई? इसी पॉजिटिविटी के साथ हम लोगों ने पेपर में जाना है एंड एक स्माइल लेके जाना है, रोते हुए नहीं जाना है कि पता लगे मोटे मोटे आंसू निकल रहे हैं, वरना वो फिर याद है ना क्लास वाली डॉल आ जाएगी घर पे, वो जो डॉल बनाते थे एनाबेल, अगर मोटे मोटे आंसू निकले तो, और एनाबेल अगर घर पे ना आए तो उसलिए क्या करना है, हंसते हंसते जाना है, हंसते हंसते घर वापस आना है। जैसा हुआ कोई बात नहीं, जो अभी तक किया था उसी का ही पेपर का रिजल्ट आएगा। बात समझ में आ गई? Keep a smile on your face, keep the positivity on, keep your rigours on. बहुत अच्छा पेपर होने वाला है। God bless you all, take care, thank you so much, bye bye.